हेलो फ्रेंड्स, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल स्मार्ट सॉल्यूशन पर। आज हम arithmetic का सेकंड चैप्टर करने जा रहे हैं जिसका नाम है pipe and system, pipe and नल। ठीक है, देखो ये चैप्टर पूरा का पूरा टाइम एंड वर्क पे डिपेंड है। बस इसमें दो टर्म होती हैं, एक होती है हमारी इनलेट और एक होती है आउटलेट। ठीक है, पूरा टाइम एंड वर्क पे बेस्ड है ये, बस इसमें ये दो टर्म है, एक इनलेट एक आउटलेट। देखो इनलेट का मतलब होता है इन मतलब भरना, और आउटलेट का मतलब होता है आउट मतलब किसी चीज का निकलना। ठीक है, अब ये याद रखना है जो इनलेट लेंगे वो हमेशा हम पॉजिटिव लेंगे और जो आउटलेट लेंगे वो हमेशा हम क्या लेंगे, नेगेटिव लेंगे। ठीक है, इसमें क्या होता है, देखो इसमें एक फॉर्मूला होता है जैसे फ्लो रेट। ठीक है, फ्लो रेट का मतलब क्या हो गया आपका, पानी का फ्लो या पानी का बहाव। ठीक है, अगर मैं फ्लो रेट को टाइम से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरा क्या आ जाएगा, कैपेसिटी। कैपेसिटी, और कैपेसिटी किसकी आएगी, ये टंकी की। ठीक है भाई, देखो फ्लो रेट है मतलब किसी गति से पानी बह रहा है और वो इतने टाइम तक बहा तो वो उसकी कैपेसिटी होगी। ठीक है, कि भाई ये टंकी की क्षमता है कि कितना लीटर उसमें पानी आ सकता है या कितना लीटर पानी आएगा या नहीं आएगा। ठीक है, अब हम इसको क्या रखेंगे, जो ये हमारा फ्लो रेट होता है ना, इसको तो हम मान लेते हैं एफिशिएंसी। ठीक है, ये आ जाता है हमारा टाइम, और कैपेसिटी को हम मान लेते हैं टोटल वर्क। ठीक है, बस ये इतना ही याद रखना है, यही फॉर्मूला है, flow rate into time capacity. तो एफिशिएंसी इंटू टाइम क्या होता था हमारा, टोटल वर्क। ठीक है, बिल्कुल टाइम एंड वर्क पे डिपेंड है। जैसे हम एक एग्जांपल देखते हैं, देखो मैंने एक एग्जांपल लिया, जैसे ए जो है किसी टंकी को 10 घंटे में भरता है, ठीक है, और बी जो है वो किसी टंकी को 5 घंटे में खाली करता है। हमें क्या बताना है कि पहले तो हम देखेंगे कि उस टंकी की कैपेसिटी कितनी है। देखो सबसे पहले जैसे टाइम एंड वर्क में करते थे, इसका एलसीएम ले लेंगे हम। ठीक है, एलसीएम क्या आ गया, 10, 10 एकम 10 और 5 दूनी 10। ठीक है, इसका मतलब ये है कि जो ए है वो तो एक घंटे में भर रहा है प्लस एक, और बी जो है वो एक घंटे में दो खाली कर रहा है माइनस का दो। अगर मैं माइनस दो प्लस वन करूंगा तो माइनस का एक। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक घंटे में एक लीटर पानी खाली हो रहा है। टोटल कितना है, 10 लीटर, तो पूरी टंकी कितने में खाली हो जाएगी, दस बटे एक, दस घंटे में खाली हो जाएगी। ठीक है, एक बार दोबारा देखो, इसने बोला था कि ए दस घंटे में किसी टंकी को भर रहा है, बी जो है पाँच घंटे में उस टंकी को खाली कर रहा है। सबसे पहले हमने क्या किया, टोटल वर्क लिया, उसकी कैपेसिटी निकाली, फिर उसमें देखा कि यह उस एक घंटे में या वो भर रही है या खाली हो रही है, जो भी है, उसके हिसाब से हमें पता लगा कि भाई माइनस एक हो रहा है, कि एक घंटे में एक लीटर पानी निकल रहा है, तो ये दस लीटर पानी कितनी देर में निकल जाएगा, दस घंटे में जो पूरी टंकी है वो खाली हो जाएगी। ठीक है, देखो एक होता है हमारा टाइप टू, ये पता है, ये वैसे तो सर्कल का है पर इसमें देख लेते हैं। जैसे ये एक पाइप है, ठीक है, ये इसका क्या है, क्रॉस सेक्शन एरिया है, ठीक है, ये पाइप का क्रॉस सेक्शन एरिया है। ये मैंने मान ली मेरी पाइप ए है, ठीक है, और एक पाइप दे दी उसने और, ये थोड़ी बड़ी दे दी, ये इसका क्रॉस सेक्शन हो गया, ये होगी मेरी पाइप बी, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या पूछा जाता है, क्वेश्चन में वो पूछता है कि अगर इस पाइप का डायमीटर मैं डबल कर दूं, अगर इस पाइप का डायमीटर मैं डबल कर देता हूं तो इस पाइप पे क्या असर पड़ेगा, या इस पाइप का डायमीटर क्या होगा, या इसकी रेडियस क्या होगी, ठीक है। तो देखो इसमें बच्चों को ये होता है कि भाई डायमीटर डबल हुआ तो रेडियस चार गुना हो जाए या इसकी आधी हो जाए। देखो रेडियस क्या होती है, डायमीटर की आधी होती है, तो इससे हम क्या सोच लें कि भाई इसकी भी आधी होगी, लेकिन अगर डायमीटर डबल होगा ना तो रेडियस भी हमारी क्या होगी, डबल होगी। ये चीज याद रखना, डायमीटर अगर चार गुना होगा तो रेडियस भी चार गुना होगी, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर मैं डायमीटर को डबल कर देता हूं तो रेडियस पे क्या इफेक्ट होगा, तो अगर डायमीटर डबल है तो रेडियस भी डबल, डायमीटर चार गुना है तो रेडियस भी चार गुना, ठीक है। अब इसका प्रूफ देखते हैं कैसे होता है। देखो मैंने मान लिया डी वन दे दिया मुझे दस, ठीक है, और डी टू दे दिया मुझे बीस, इसका डबल कर दिया, तो इसकी आर वन क्या होगी और इसकी are to क्या होगी। अब खुद देखो डायमीटर का आधा होता है तो ये पांच होगी, इसका भी आधा होता है तो ये दस होगी। अगर मैं R one ratio R two निकालूं तो मेरा कितना हो जाएगा, पांच रेशो दस, मतलब दो रेशो एक आ जाएगा, ठीक है। अगर डायमीटर डबल हुआ है तो रेडियस भी तो डबल हुई है, अगर यहाँ डायमीटर चार गुना होता तो रेडियस भी चार गुना होती, ठीक है। ये इसका प्रूफ है। अब देखो हम इसके क्वेश्चन सोल्व करते हैं। कंसेप्ट सिर्फ इतना था, पूरा का पूरा टाइम एंड वर्क पे डिपेंड है ये pipe and cisterns. बस इसमें ये होता है हमें इनलेट और आउटलेट का पता होना चाहिए कि कौन सी भर रही है कौन सी खाली कर रही है, ठीक है। जैसे इसने बोला a pipe can fill the tank in five hour and it can be emptied by B in four hour. देखो ए किसी टैंक को भर रहा है पांच घंटे में, ठीक है, इनलेट, और बी क्या कर रहा है, एम्प्टी कर रहा है चार घंटे में, ठीक है। अगर दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो वो जो टैंक है वो कितनी देर में खाली हो जाएगा। देखो अगर मैं कैपेसिटी निकालूं मतलब टोटल निकालूं तो एलसीएम लोगे आप पाँच चौक बीस, पाँच चौक बीस और चार पंजे बीस। देखो एक घंटे में अगर दोनों को एक साथ मैं चला देता हूँ, खोल देता हूँ पाइपों को, ये प्लस फोर ये माइनस फाइव, तो एक घंटे में कितना खाली हो रहा है, माइनस एक, तो कितना लीटर है, बीस लीटर, तो माइन बटे एक कर दोगे तो बीस घंटे में ये क्या हो जाएगा, पूरा टैंक खाली हो जाएगा। उसने हमसे यही पूछा है, बस हमें ये देखना है इनलेट क्या होता है और आउटलेट क्या होता है, उसके हिसाब से इसको सोल्व करना, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। देखो इसमें क्या है, two pipe A and B can fill a tank in twenty minute and thirty minute. A किसी टैंक को बीस मिनट में भरता है, बी क्या करता है तीस मिनट में भरता है। If both the pipes are open together then time taken to fill the tank. अगर दोनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाए, सबसे पहले कैपेसिटी निकालेंगे, मतलब एलसीएम साठ, बीस तिया साठ और तीन दूनी मतलब तीस दूनी साठ। टोटल कैपेसिटी कितनी है साठ, एक साथ खोल दिया तो तीन और दो पाँच, ये कितना आ जाएगा आपका बारह मिनट, ठीक है। बारह मिनट में वो दोनों मिलकर उसको फिल कर देंगे, ठीक है। अब देखो आता है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। इसने बोला थ्री टैप्स हैं A B and C, A can fill a tank in twelve hours, B can fill the tank in fifteen hours और C can fill the tank in twenty hours. सबसे पहले इसका एलसीएम लेंगे साठ, बारह पंजे साठ, पंद्रह चौके साठ और बीस दिया साठ, ठीक है। उसके बाद इसने बोला if A is open all the time, ठीक है। इसने क्या बोला, if A is open all the time, A खुला रहता है, B and C are open for one hour each alternatively, मतलब एक के बाद एक। इसके कहने का मतलब है कि एक घंटे तो ए और बी, ठीक है, फिर उसके बाद एक घंटा ए और सी, ठीक है। अल्टरनेट का मतलब तो यही है भाई, एक के बाद एक, ठीक है। पहले तो ए और बी थे, फिर ए और सी हो गया। अब देखो ए और बी मतलब पाँच प्लस चार, ए और सी मतलब पाँच प्लस तीन, तो ये हो गया आपका नौ, ये हो गया आपका आठ, ठीक है। ये नौ हो गया, ये आठ हो गया। तो एक घंटा ये और एक घंटा ये, मतलब दो घंटे में सत्रह लीटर भर दिया। दो घंटे में कितना भर दिया, सत्रह लीटर, ठीक है। भरना कितना हमें, हमें भरना है साठ लीटर। कितना भरना है, साठ लीटर, ठीक है। अब क्या करेंगे, इस सत्रह को साठ के पास लेके जाते हैं, ठीक है। अगर मैं सत्रह को तीन से गुणा कर दूं तो कितना आ जाएगा, फिफ्टी वन। अब फिर इसको भी तीन से गुणा करेंगे, मतलब छह घंटे, छह घंटे में इक्यावन लीटर भर रहा है, ठीक है। फिर बारी किसकी आएगी, सातवें घंटे में बारी आएगी ए प्लस बी की, और ये एक घंटे में कितना भर रहे हैं, नौ भर रहे हैं, तो इक्यावन प्लस नौ साठ लीटर हो गया, और यहाँ पे एक घंटा हमने ऐड कर दिया तो ये आ जाएगा हमारा सेवन आवर्स। भाई सात घंटे में इन्होंने साठ लीटर भर दिया, ठीक है। एक बार फिर से देख लो, इसने बोला कि ए तो कंटिन्यू रहता है, एक बार अल्टरनेटिवली मतलब एक बार बी आता है, एक बार सी आता है, तो एक घंटे में ये नौ भरेंगे, एक घंटे में ये आठ भरेंगे, दोनों को ऐड करूं तो दो घंटे में सत्रह लीटर भर दिया, टोटल भरना है सिक्सटी लीटर। इस सत्रह को साठ के पास लेके जाएंगे तो तीन से मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टी वन, इस दो घंटे को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स, ठीक है। छह घंटे में फिफ्टी वन लीटर भर रहे हैं। अब बारी आएगी ए इसकी, ये एक घंटे में कितना भरता है, नौ litre, fifty one plus nine sixty litre, और छह प्लस एक सात घंटे, तो सात घंटे में ये पूरे इसको फिल कर देंगे। <clears throat> देखो अब आता है next question, A can empty a tank in one hour, मतलब ए खाली करता है साठ मिनट में, ठीक है, minus B can empty in thirty minutes, चलो भाई दूसरा भी माइनस ही है, ये तीस मिनट में खाली करता है, ठीक है। उसके बाद इसने बोला if both the pipes are open simultaneously how much time is needed to empty a tank. सबसे पहले टोटल कैपेसिटी निकाल लेंगे, एलसीएम लेंगे साठ, साठ एकम साठ, तीस दूनी साठ। फिर उसने बोला कि अगर दोनों को साइमल्टेनियसली खोल दिया जाए तो कितनी देर में, देखो एक घंटे में कितना खाली कर रहे हैं, दो और एक तीन लीटर, ठीक है, तो साठ लीटर कितने में कर देंगे, साठ बटे बीस, ये आ जाएगा आप, सॉरी एक मिनट में कर रहे हैं ना ये, हाँ मिनट था, तो एक मिनट में तीन लीटर, तो ये आ जाएगा आपका बीस तिया साठ, सॉरी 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 साठ बटे तीन लीटर आएगा, हाँ, तो ये बीस मिनट में खाली कर देंगे, ठीक है। देखो अब है next question, three by fourth of the part of a tank is full of water. देखो तीन बटे चार भरा है, when thirty litre of water is taken out the tank become empty. देखो तीन बटे चार भरा था, तीस लीटर निकाल लिया तो क्या हो गया, टैंक एम्प्टी। देखो जितना निकालते हैं उतना ही उसमें बच जाता है, ये चीज याद रखना, अगर हम किसी चीज में से जितना पार्ट निकालते हैं उतना पार्ट उसमें बच जाता है। तो ये जो थ्री बाय फोर पार्ट है ये किसके बराबर होगा, तीस लीटर के बराबर होगा। एक पार्ट किसके बराबर होगा, ये होगा तीस इंटू चार बटे तीन, तीन दाई तीस और दस चौक चालीस। एक पार्ट किसके बराबर है चालीस, तो इसकी कैपेसिटी कितनी होगी, कैपेसिटी भी चालीस होगी, ठीक है। देखो ये चैप्टर बहुत ही आसान है, पूरा का पूरा चैप्टर टाइम एंड वर्क पे बेस है, इसमें से ज़्यादातर क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। ये चैप्टर यहीं कंप्लीट हो गया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इनके नोट्स और इनके प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। धन्यवाद।